जो इंटरनल सर्वे।
ओके शिवम, रोक रहा हूं आपको। शुरुआती रुझानों में Congress को Rajasthan में बहुमत मिल गया है और मुझे पता है अशोक गहलोत और उनकी पूरी की पूरी टीम जो कि News 24 टुडे चाणक्य का स्टेट एनालिसिस उन्होंने जरूर देखा होगा, आज ये आंकड़ा देखकर राहत की सांस ले रही होगी। 105 सीटें Congress को Rajasthan में फिलहाल मिलती हुई दिखाई दे रही है। बहुमत का आंकड़ा 100 का है और 88 सीटों पर bjp है, कांटे की टक्कर है। मैंने कहा राहत की सांस ली होगी, निश्चिंत नहीं बैठे होंगे अभी, क्योंकि सिर्फ आधे घंटे की ईवीएम की गिनती हुई है, लेकिन फिर भी बहुमत का आंकड़ा शुरुआती रुझान में Congress पार्टी ने Rajasthan में पार कर लिया है। और मध्य प्रदेश में देखिए bjp Congress से आगे है। bjp 103 सीटों पर मध्य प्रदेश में है, 211 सीटों के रुझान हैं, 98 पर Congress पार्टी है। मध्य प्रदेश में bjp आगे, Rajasthan में Congress आगे, और chhattisgarh और तेलंगाना में यहां तो दोनों ही जगह Congress पार्टी काफी आगे। अनंत विजय, कमेंट आपका, केसीआर अगर दोनों सीटों से पीछे हैं अनंत, क्या कोई संदेश है इसमें? और क्या ये छिहत्तर तीस का जो आंकड़ा है फिलहाल तेलंगाना का, Congress और बीआरएस का, क्या ये सही हो सकता है?
अरे ये संकेत तो सबसे बड़ा Congress पार्टी के लिए है कि Congress पार्टी भी कुछ कर सकती है। मुझे लगता है कि जिस प्रकार से chhattisgarh के रुझान दिखाई दे रहे हैं और वहां के मुख्यमंत्री दोनों सीटों पर पीछे चल रहे हैं, तो ये तो आज तो ये दिन Congress पार्टी का है। और मुझे लगता है Congress पार्टी की जो की जो परंपरा रही है कि Congress पार्टी कभी अपने दम पर बहुत कम जीतती है, वो दूसरों की गलतियों से सत्ता में आती रही है। अगर आप 77 से उठा के देखें तो अब तक लगभग यही होता रहा, सिर्फ 2009 को छोड़कर। तो मुझे लगता है कि ऐसे ही तेलंगाना में भी बीआरएस से लोग थोड़े खफा होंगे, थोड़े नाराज होंगे, वहां से भ्रष्टाचार की खबरें भी आती रही हैं। तो मुझे लगता है कि उसका लाभ Congress पार्टी को मिला। और जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी में वहां उथल-पुथल रही, अंत समय में बंदी संजय को हटाना, फिर यहाँ से किशन रेड्डी को भेजना, और इस तरह की जो अंदरूनी बातें वहां रही, उसका उसका नुकसान। लेकिन वहां एक सीट और देखना चाहिए कि भारतीय जनता पार्टी को पहले वहां एक सीट थी, अब वो दो गुनी से भी ज्यादा बढ़कर तीन सीटों पर आगे चल रही है। तो भारतीय जनता पार्टी के लोग इसका जश्न मनाएंगे, उनको खुशी भी होगी कि वो वोट शेयर, जैसे अभी शिवम जी कह रहे थे कि उनका वोट शेयर बढ़ रहा है वहां, तो ये सब देखने के लिए और ठीक ठाक एनालिसिस करने के लिए मानक जी, मुझे लगता है कि अभी थोड़ा एक डेढ़ दो घंटे और इंतजार करना चाहिए। और जिस प्रकार से आप ही के चैनल पर
ओ, Congress पार्टी मध्य प्रदेश में 113 पहुंच गई। अनंत, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, ब्रेकिंग news, MP में भी Congress 113 पर पहुंच गई है। 230 में से 115 का बहुमत का आंकड़ा है, 113 यानी सिर्फ दो सीटें और चाहिए Congress को बहुमत का आंकड़ा मध्य प्रदेश में पाने के लिए। Rajasthan में Congress पार्टी, देखिए हम यहां एनालिसिस में ही रह गए, Rajasthan में Congress पार्टी बहुमत के आंकड़े के पार चली गई है, 105 पर पहुंच गई है। 199 में से 105, 200, 100 का बहुमत का आंकड़ा होता है, 105 हो गया। उसी तरह तेलंगाना में भी 119 में से 60 का बहुमत का आंकड़ा है, Congress पार्टी 76 हो गई, 76। और यहां देखिए Chhattisgarh, वहाँ भी Congress पार्टी बहुमत के आंकड़े के पार पहुँच चुकी है। यानी तीन राज्यों में Chhattisgarh, Rajasthan और तेलंगाना Congress पार्टी बहुमत के आंकड़े के पार है और मध्य प्रदेश में बहुमत के आंकड़े के करीब पहुँच गई है। क्या इसमें कोई संदेश है? जैसा मैंने कहा, अभी आधे घंटे से ज्यादा 40 मिनट के करीब ईवीएम के वोटों की गिनती हुई है, शुरुआती राउंड्स हैं, लेकिन फिर भी देखिए साधना भारती के चेहरे पर मुस्कान, Congress से आगे साधना भारती। साधना, लेकिन मध्य प्रदेश में कांटे की टक्कर है।
ये
जी, मैं ये कहूँगी आदरणीय मानक जी, शुरुआत से ही मैं ये कह रही थी कि तीन राज्यों में तो हम आ ही रहे हैं और देखिए वही सच साबित होता हुआ दिखाई दे रहा है। दूसरी बात मैं जरूर कहूँगी कि आज कह सकते हैं कि भेदवादी जा रहे हैं और कर्मवादी कांग्रेसी आ रहे हैं।
पर वो जो पर वो जो तीन राज्य आप कह रहे थे उसमें मध्य प्रदेश था, Rajasthan नहीं था उसमें। Rajasthan को लेकर तो rahul gandhi भी कॉन्फिडेंट नहीं थे।
नहीं नहीं, मैंने मैंने कहा Rajasthan, मध्य प्रदेश और तेलंगाना को लेके हम पूरी तरह से पूरी तरह से कंफर्म थे। मैं तो विशेष तौर पे Rajasthan और मध्य प्रदेश को चुनाव प्रचार करके आ रही हूँ, सभाएँ की हैं, रोड शो किए हैं, जनसंपर्क किया है। तो मुझे लगता है जनता जो संकल्पित थी, आज जनता ने जो पेटियों में जो वोट बंद हुआ, आज दिख रहा है सबके सामने कि जनमत आज Congress के साथ है। और ये कमंडल का खेल खेलने की कोशिश तो भाजपा ने की, लेकिन मैं तो हमेशा कहती हूँ जिस दिन कमंडल से मंडल बाहर आएगा उस दिन भाजपा का सत्ता से सुपड़ा साफ हो ही जाएगा।
113 Congress पार्टी मध्य प्रदेश में बहुमत के आंकड़े थे, सिर्फ दो सीटें पीछे। इस वक्त की ब्रेकिंग news है ये। मैं चाहूँगा अपने पीसीआर से कहूँगा कि जरा यहां ब्रेकिंग news चलाइए। चार में से तीन राज्यों में Congress पार्टी शुरुआती रुझानों में बहुमत के पार निकल गई है। ये तीन राज्य हैं Chhattisgarh, Rajasthan और तेलंगाना। फिर से कह रहा हूं, शुरुआती रुझान है, अभी ईवीएम की गिनती सिर्फ 40 मिनट की हुई है, नौ बजकर नौ मिनट हुए हैं, साढ़े आठ बजे वोटों की ईवीएम की गिनती शुरू हुई है, उससे पहले पो, पोस्टल बैलेट की गिनती हुई, लेकिन फिर भी अब धीरे धीरे इन आंकड़ों को गंभीरता से आपको लेना पड़ेगा। चार में से तीन राज्यों में Congress बहुमत के पार है, एक राज्य में बहुमत के करीब दिख रही है मध्य प्रदेश में, जहाँ 113 पर है Congress, 115 का बहुमत का आंकड़ा है। लेकिन bjp MP Rajasthan में भी और Chhattisgarh में भी बहुत ज्यादा पीछे नहीं है। इसमें भी एक संदेश होगा, खासतौर से लोकसभा चुनाव के लिए, क्योंकि आपको पता होगा पिछली बार Congress पार्टी ने ये तीन राज्य जीते थे, MP, Rajasthan, Chhattisgarh, पर लोकसभा में इन्हीं राज्यों में bjp से बुरी तरह हारी थी। अगर bjp विधानसभा चुनाव में इन राज्यों में क्लोज कॉन्टेस्ट में हार जाती है, लोकसभा चुनाव के लिए उसके हौसले बुलंद रहेंगे। लेकिन Congress पार्टी के हौसले भी, अगर ये Congress पार्टी चारों राज्य जीतती है तो जरा सोचिए कितने बढ़ जाएँगे, और तीन राज्य जीतती है तो सोचिए जरा तब भी तीन एक का जो स्कोर है वो क्या कहेगा।